प्रखंट शेत्र अंतरगत ग्राम सबुआवो हरिगावा में स्थित जंगल में पेरपौधों की कटाई धरले से जारी है उक्तिक विश्य की जानकारी स्थानिय लोगों ने दी ग्रामिरों ने जानकारी देते हुए बताया कि जंगल की सुरक्षर वो पेरपौधों के बचा नितत नहीं आते आकरोशित ग्रामिरों ने कहा कि पेरपौधों की संड्रक्षन करना जंगल विभाग वो फोरेस्ट गार्ट का दायत्व है खिन्तु जंगल का बचाव कुन रूप से नहीं हो पा रहा है वहीं गर्षित कमिटी के अध्लक्ष राज कुमारतान तो ने कहा क कि पेरों की कटाई दोपहर के अलावे रात में भी की जा रही है भल रात में पेरों की कटाई के रोप थाम के लिए कौन कदम बढ़ाएगा रात में रोपने चाना मेरे बस की बात नहीं वहीं कमिटी के सचिव दिनेश पासवान में विभाग वा कमिटी का बचाव करते अनिल कुमार ने कहा कि यहां पधों की कटाई जो और शोर से हो रहा है अडख्ष सचिप कोशा ध्यक्ष सहित कमिटी को सूचना देने के पश्चात भी रोप्ठाम तनिक भी नहीं किया जा रहा है साथ ही कहा कि forrest guard को phone किया जाता है तो वे सायधी कभी आते हैं वैसे अपने मन से कभी प्रमंड करने भी नहीं आते साथ ही कहा कि दूर दूर के गावों के लोगों द्वारा कटाई की जाती है बताते चलें कि कुल मिलाकर जंगल विभाग वफोरेस्ट गार की लापरवाही के वजह हो जंगल बेजान बनते जा रहा है यदि पेड़ों की अंधा धुंद कटाई इसी प्रकार जारी रहा तो जंगल में पत्थरों वच चटानों के अलावे कुछ भी नहीं बज़ पाएगा आक्रोशित ग्रामिनों के द्वारा जंगल के पेड़ पौधों के बचाओ के लिए मांग किया जा रहा है मौके पर धर्मेंद्र कुमार, जितिंद्र कुमार, रामानुज प्रजापती, मदन कुमार, आशिश कुमार, मंजे कुमार, मुनी पासवान, संतुर्श कुमार तांतों सहित काफी संख्या में ग्रामिन उपस थे सबस्क्राइब बटर पर क्लिक करें और बेल आइकन को दबाएं